Welcome to learn something new channel. आज हम दसवीं कक्षा का तृतीय भाषा हिंदी विषय का पाठ नंबर एक मातृभूमि कविता देखेंगे। ये रही मातृभूमि कविता जिसे भगवतीचरण वर्मा जी ने लिखा है, या ये भी कह सकते हैं कि इसके रचयिता, इसके कवि भगवतीचरण वर्मा जी हैं। तो सबसे पहले हम उनका परिचय देखेंगे। कवि परिचय भगवतीचरण वर्मा। तो सबसे पहले एक बार हम पूरा इसे पढ़ लेंगे या इसका वाचन कर लेते हैं, फिर उसके बाद इसका विवरण करेंगे। श्री भगवतीचरण वर्मा का जन्म 30 अगस्त 1903 को उन्नाव जिले उत्तर प्रदेश के शफीपुर गांव में हुआ था। उन्होंने इलाहाबाद से बी ए एल एल बी की डिग्री प्राप्त की। उन्होंने विचार और नवजीवन नामक पत्रिकाओं का संपादन किया था। आकाशवाणी के कई केंद्रों में भी सेवा की। उनके चित्रलेखा उपन्यास पर दो बार फ़िल्म निर्माण हुआ। दूसरा उपन्यास भूले बिसरे चित्र साहित्य अकादमी से पुरस्कृत है। अपने खिलौने, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, युवराज चूंडा उपन्यास, मेरी कहानियाँ, मोर्चाबंदी, संपूर्ण कहानियाँ, कहानी संग्रह, मेरी कविताएं, सविनय और एक नाराज कविता, मेरे नाटक, वसीयत आदि उनकी अन्य लोकप्रिय कृतियां हैं। 5 अक्टूबर 1981 को वर्मा जी का देहांत। तो हमने कवि परिचय का एक बार वाचन कर लिया है, तो यहाँ पर हम विस्तृत रूप से जानकारी उनकी हासिल करेंगे। तो देखिए, कवि का नाम जो है भगवतीचरण वर्मा है। जन्म दिनांक 30 अगस्त 1903 है। जन्म स्थान है गांव शफीपुर, जिला उन्नाव, राज्य उत्तर प्रदेश। तो इनका जन्म शफीपुर गांव में हुआ था, जो कि उन्नाव जिले में आता है। तो उसका राज्य जो है उत्तर प्रदेश है। शिक्षा बी ए एल एल बी, इन्होंने क्या किया था, इलाहाबाद से बी ए एल एल बी की शिक्षा प्राप्त की थी। इनके क्रिया क्षेत्र यानी इन्होंने कहाँ कहाँ काम किया है। विचार और नवजीवन पत्रिकाओं का संपादन किया और आकाशवाणी के कई केंद्रों में भी सेवा की। तो इन्होंने क्या किया था कि विचार और नवजीवन नामक दो पत्रिकाएं थी, उनका संपादन किया था। तो इनकी रचनाएं हैं उपन्यास चित्रलेखा, जिस पर दो बार फ़िल्म निर्माण हो चुकी है। भूले बिसरे चित्र, यह उपन्यास साहित्य अकादमी से पुरस्कृत है। अपने खिलौने, पतन, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, युवराज चूंडा आदि ये इनके सभी उपन्यास हैं। कहानी संग्रह है मेरी कहानियाँ, मोर्चाबंदी और संपूर्ण कहानियाँ। कविता संग्रह मेरी कविताएं, सविनय और एक नाराज कविता, ये सभी इनके कविता संग्रह हैं। नाटक मेरे नाटक, वसीयत आदि इनके नाटक हैं। इनकी मृत्यु जो हुई 5 अक्टूबर 1981 में इनकी मृत्यु हो गई। तो ये था भगवतीचरण वर्मा जी का कवि परिचय। तो हम कविता देखने से पहले कविता का आशय या कविता का मकसद इस कविता को क्यों दिया गया है, ये देखेंगे। कविता का आशय, भगवती चरण वर्मा के नाम को हिंदी साहित्य में आदर के साथ लिया जाता है। तो देखिए, भगवती चरण वर्मा जी एक श्रेष्ठ साहित्यकार माने जाते हैं, जो कि उनका नाम बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है। प्रस्तुत कविता में कवि देश प्रेम की झलक दिखाई देती है। तो इस कविता में क्या है, कवि अपने देश से कितना प्रेम करते हैं उसकी झलक यहाँ पर दिखाई देती है। वे मातृभूमि को प्रणाम करते हुए उसमें विद्यमान अपार वन संपदा, खनिज संपत्ति का वर्णन करते हुए भारत के महान विभूतियों का स्मरण करते हैं। इस कविता में उन्होंने क्या किया है कि जो भारत की वन संपदा है, यानी जो नेचर है, इन्वायरमेंट है, प्रकृति है, प्रकृति का वर्णन करते हुए और खनिज संपत्ति, खनिज यानी जो कि हमारी धरती के नीचे या ज़मीन के नीचे जो भी पदार्थ हैं, जैसे लोहा, चांदी, जिंक, ये सभी क्या है, खनिज संपत्ति है, इसका उन्होंने वर्णन किया है। और महान विभूतियाँ यानी कि महान हस्ती कह सकते हैं आप, जो कि गांधी हैं, बुद्ध हैं, राम हैं, उनको इस कविता में याद किया है। इस कविता से भारत की महानता का परिचय प्राप्त होता है। तो आज हमने कवि का परिचय देख लिया और इस कविता का आशय भी देख लिया कि इस कविता को क्यों दिया गया है। अगले वीडियो में हम मातृभूमि कविता और उसका भावार्थ देखेंगे। Thank you for watching. Please like, subscribe and share.